अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो यह है गोल्ड का चार्ट और यह है गोल्ड का राइज। गोल्ड का राइज स्टार्ट हुआ जब सीपीआई के नंबर्स आए, कल इन्फ्लेशन के नंबर्स आए। काफ़ी सॉफ्ट नंबर आए, इतने सॉफ्ट नंबर मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, बट जितने ज़्यादा सॉफ्ट नंबर आए उतना ही ज़बरदस्त राइज आया। और तकरीबन उन्नीस सौ बासठ तक के हाइज बन चुके हैं। अभी उन्नीस सौ सत्तावन के आसपास गोल्ड मंडरा रहा है। ध्यान रहे आज भी कोर पीपीआई के नंबर्स हैं। कल हम लाइव स्ट्रीम कर रहे थे जब सीपीआई के नंबर्स आए। इंशाल्लाह आज भी लाइव स्ट्रीम करेंगे हम छः बजे के आसपास। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए लाइव स्ट्रीम का और आप भी ज्वाइन कर पाएँ। अभी उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन डॉलर के आसपास चल रहा है। पौना घंटे बाद ब्रिटिश का जीडीपी नंबर्स हैं, तो वो भी इम्पोर्टेंट रहेगा। उसके बाद इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन भी है, वो भी इम्पोर्टेंट है। तो ये इम्पोर्टेंट नंबर्स हैं। रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है गोल्ड प्राइसेस का आज देख लेते हैं। बाकी ये जो लेवल्स हैं ये छः बजे तक <coughs> छः बजे तक ही वैलिड है। छः बजे के बाद जब लाइव स्ट्रीम करेंगे उसके बाद जब डेटा आ जाएगा, डेटा के बाद मैं आपको नए लेवल दूंगा। Market Commentary में लेवल देखे जा सकते हैं, जैसे कल मैंने आपको नए लेवल दे दिए थे। जब Market Commentary में कल मैंने आपको लेवल दिए थे तो उस टाइम गोल्ड प्राइसेस क्या चल रहे थे? उस टाइम गोल्ड प्राइसेस चल रहे थे, मैं बता देता हूँ आपको। उस टाइम गोल्ड प्राइसेस 1944 चल रहा था। 1944 पे आपको बता दिया था कि गोल्ड पॉजिटिव जोन में जा चुका है। तो कम से कम आपने जब 1950 1960 गया तो कम से कम आपने वहाँ पे सेलिंग नहीं की होगी Market Commentary की मदद से। अभी उन्नीस सौ सत्तावन चल रहा है, 1950 का आज का सपोर्ट है। 1950 के नीचे 1945 और 1940 तक एक बार विजिट कर सकता है। रेजिस्टेंस है 1965 का। ट्रेंड तो सबको पता है, पॉजिटिव है इसका ट्रेंड, तो रखिएगा ख्याल। silver पे आ जाते हैं। चौबीस डॉलर पंद्रह सेंट के आसपास चल रही है। silver ने एक ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई है। इनफैक्ट silver ने क्लियरली आउट परफॉर्म कर दिया है गोल्ड को। जिस तरीके से silver भागी, घुंघरू तोड़ के <laughs> silver जो भागी है तेईस, ऑलमोस्ट तेईस डॉलर से चौबीस तीस तक तेल silver भाग चुकी है। ज़बरदस्त silver में राइज आया और बहुत ज़ोर से आया। बट ये भी पता था आपको कि पॉजिटिव जोन में है ये। इनफैक्ट सुबह भी I think जहाँ तक मुझे याद आ रहा है मैंने बताया था आपको, सुबह ही सुबह से ही पॉजिटिव जोन में थी पूरी मार्केट, बट डेटा के बाद आज ज़्यादा पॉजिटिव हो गई थी। आज का रेजिस्टेंस है चौबीस पैंतीस का। आज का सपोर्ट है चौबीस डॉलर का। ट्रेंड तो इसका पूरी दुनिया को पता है, पॉजिटिव है। प्लीज़ ध्यान रखिएगा, ट्रेंड के अगेंस्ट कभी ट्रेड ना करें तो ज़्यादा बेटर है। अगर आप कॉन्ट्रा ट्रेड ट्रेंड ले ट्रेड लेना चाहते हो, जैसे कि अभी आपको लग रहा है कि गोल्ड silver बहुत ज़्यादा ऊपर आ गई है और यहाँ से सेलिंग करना चाहिए, तो प्लीज़ आपके दिमाग में ट्रेडिंग ट्रेड लेने से पहले एक स्टॉप लॉस ज़रूर होना चाहिए, नहीं तो ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड करने में बहुत बड़े बड़े लॉसेज ही होते हैं। crude oil भी पचहत्तर डॉलर के ऊपर कंफर्टेबली सस्टेन कर रहा है। आज का सपोर्ट है चौहत्तर नब्बे का, रेजिस्टेंस है आज का सतहत्तर डॉलर का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है इंटरडे में, ध्यान रखिएगा। जब तक सपोर्ट ब्रीच नहीं होता है तब तक पॉजिटिव जोन में ही है। डॉलर इंडेक्स नियरली सौ के आसपास चल रहा है। डॉलर इंडेक्स के लेवल आपको Market Commentary में देखने मिलेंगे थोड़ी देर में। फ़िलहाल देख लेते हैं यूरो को, जो ज़बरदस्त ऊपर जा रहा है और सबसे ज़्यादा डॉलर इंडेक्स का गिरने का फ़ायदा जो हुआ है इसे ही हुआ है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो पोर्शन डॉलर इंडेक्स के अंदर है परसेंटेज में यूरो का ही है। ग्यारह सौ चालीस चल रहा है। कल के लेवल्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। तो ये सारे लेवल अनवैलिड हो चुके हैं, इनवैलिड हो चुके हैं। तो देख लेते हैं आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है। आज का रेजिस्टेंस है ग्यारह सौ सत्तर का, आज का सपोर्ट है ग्यारह सौ का। ट्रेंड तो इसका पॉजिटिव ही है, तो रखिएगा ख्याल। अब आ जाते हैं ब्रिटिश पाउंड पे। वन पॉइंट थ्री ज़ीरो हो गया। यहाँ तक मुझे याद है एक बार कुछ महीने पहले या थे या फिर एक साल पहले ब्रिटिश पाउंड की कीमत एक डॉलर की बराबर हो गई थी। That was a good time for invest in British pound. अभी फ़िलहाल वन पॉइंट थ्री हो गया है। आज का रेजिस्टेंस है one point three zero five zero, support है आज का उनतीस सौ पचास का। ट्रेंड तो पॉजिटिव है ही, तो रखिएगा ख्याल। बिटकॉइन देख लेते हैं, उसके बाद एथेरम देखेंगे, फिर कंक्लूड करते हैं वीडियो। तीस हज़ार तीन सौ के आसपास चल रहा है। सपोर्ट ब्रीच हो चुकी है इसकी, इवन तो कल हमने तीस हज़ार सौ सपोर्ट लिखी थी, बट इसकी सपोर्ट अनफॉर्चुनेटली ज़्यादा पहले ही आ गई है और अब फ़िलहाल ये वीक जोन में चला गया है। तो रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है इसका देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है उनतीस हज़ार पाँच सौ का, रेजिस्टेंस है आज का तीस हज़ार छः सौ का। ट्रेंड हो चुका है इसका वीक।
तो रखिएगा ख्याल। एथरम देख लेते हैं, अट्ठारह सौ छियासठ डॉलर के आसपास चल रही है। एथरम भी जा चुकी है वीक जोन में। आज का सपोर्ट है अट्ठारह सौ बीस का, रेजिस्टेंस है आज का उन अट्ठारह सौ अस्सी का। ट्रेंड है इसका वीक, तो रखिएगा ख्याल। बाकी पेड सिग्नल्स की और Market Commentary की जानकारी मेरी वेबसाइट पे ली जा सकती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने। कोई आपको कन्फ्यूजन है सर्विस के बारे में तो आप मेरी टीम को व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हो। टीम का व्हाट्सअप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। बाकी शाम को लाइव स्ट्रीम करेंगे तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा ही है। डेटा का अपडेट आपको टेलीग्राम और Twitter पे भी मिल सकता है। टेलीग्राम और Twitter का जो एड्रेस है आपको स्क्रीन पे दिख रहा ही होगा। ध्यान रखिएगा टेलीग्राम पे मेरे नाम से काफ़ी फेक चैनल भी है, तो मेक श्योर आपने जेन्युइन चैनल, चैनल ही ज्वाइन किया है। अगर आपको शक हो रहा है कि ये फेक चैनल है तो मेक श्योर आप मुझे Twitter पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको कोई शक ना हो। Twitter पे भी सेम ही अपडेट आते हैं जो टेलीग्राम पे आते हैं, तो अगर आपने Twitter पे मुझे फॉलो करके रखा है that is well and good. बाकी अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो या इससे आपकी कोई हेल्प हुई हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे शाम के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।